हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे अशोकारिष्ट सिरप को लेने का सही तरीका क्या होता है, कितनी मात्रा में हम इसका यूज़ कर सकते हैं, आ, कितने समय तक हम इसको ले सकते हैं और इसके बेनिफिट क्या होते हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं, किन लोगों को इसको यूज़ नहीं करना है और ये इसका क्या कॉम्बिनेशन होता है, किन चीज़ों से ये मिलकर के बनी होती है और हमें कितना बेनिफिट ये देती है। तो इसी के बारे में आज हम डिटेल में बात करने वाले हैं। जैसे कि अशोकारिष्ट सिरप, ये एक आयुर्वेदिक सिरप है और इसको मार्केट में आ, कई ब्रांड के मार्केट में अवेलेबल होती है, जैसे कि झंडू, आ, आ, पतंजलि और डाबर की। ठीक है, ये सबसे फेमस डाबर की अधिकतर सभी जगह अवेलेबल होती है और इसका रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा होता है। ठीक है, इसमें नॉर्मली किन चीज़ों को मिला के बनाया जाता है, अभी आयुर्वेदिक है तो इसमें कई जड़ी बूटियों को मिला करके बनाया जाता है, बट सबसे मेन इसमें होती है अशोक के पेड़ की छाल, इसीलिए इसका नाम अशोकारिष्ट रखा है। ओके, अब हम जानते हैं कि इसको हम कौन कौन सी डिजीज़ में यूज़ कर सकते हैं। देखिए, ये मेल एंड फीमेल दोनों में यूज़ होती है, ऐसा नहीं कि ओनली हम फीमेल में ही यूज़ करेंगे, ये हम दोनों को दे सकते हैं। ठीक है, नॉर्मली हम कौन कौन सी ऐसे डिजीज़ है जिसमें इसका यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि हड्डियों का कमज़ोर होना, पीरियड्स इनरेगुलर, पेट में काफ़ी दर्द होना, कमर में दर्द होना, पीरियड अच्छे से नहीं आना, आ, पेट में छाले होना, या इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए, या फिर कॉन्स्टिपेशन के प्रॉब्लम है उसको ठीक करने के लिए। तो आ, सबसे पहले हम जानते हैं कि ये आ, कैसे वर्क करती है फीमेल के लिए। जैसे कि मान लीजिए आपके पीरियड्स इनरेगुलर है, अब पीरियड से रिलेटेड कौन कौन सी बीमारियां होती है जिसमें इसका यूज़ करते हैं। जैसे कि आपके पीरियड्स आ रहे हैं पर उसमें ब्लीडिंग बहुत लाइटली होती है, तो हम पीरियड का फ्लो बढ़ाने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आपको पीसीओडी, पीसीओएस की प्रॉब्लम है या थायराइड की प्रॉब्लम है, तो ऐसे कंडीशन में हमारे पीरियड्स हमेशा डिले हो जाते हैं, पीरियड्स इनरेगुलर हो जाते हैं, तो नॉर्मली उस कंडीशन में भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। और जैसे पेशेंट को पीएमएस की प्रॉब्लम होती है, पीएमएस क्या होता है, प्री मेंस्ट्रुएशन सिंड्रोम, यानी कि जब हमारे पीरियड्स आने वाले होते हैं तभी हमें कुछ सिम्टम्स दिखाई देते हैं, जैसे कि चार पाँच दिन पहले से ही पेट में दर्द होना, कमर में दर्द होना, आ, पेट के निचले हिस्से में ऐंठन होना, और हमारी जो थाई होती है वहाँ पे भी कई पेशेंट को खिंचाव होता है और काफ़ी ज़्यादा वीकनेस लगती है, चिड़चिड़ापन होता है। तो ऐसी कंडीशन में भी हम इसका यूज़ करेंगे तो पेशेंट को काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। साथ ही में कई बार यूट्रस में काफ़ी पेन होता है, यानी कि बच्चेदानी में हमेशा दर्द अगर बना रहता है तो उस कंडीशन में भी इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट होता है। पीसीओडी, पीसीओएस के कारण हमेशा पीरियड डिले हो जाते हैं, तो उस कंडीशन में हमारे पीरियड्स को भी रेगुलर करती है। ओके, अब पेट से रिलेटेड हम क्यों यूज़ कर सकते हैं या पेट से रिलेटेड ऐसी कौन सी बीमारियां होती हैं जिनमें हम इसका यूज़ करते हैं।
देखिए, पेट से रिलेटेड में जैसे आपको खाना नहीं पचता है, इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है, पेट में गैस बनती है या पेट में छाले हैं, तो ऐसी कंडीशन में भी अगर आप इसका एक लिमिटेड मात्रा में यूज़ करेंगे तो आपको इसको यूज़ करने के बाद में जैसे कि पाचन क्रिया ठीक होना, खाना अच्छे से पचेगा, मतलब डाइजेस्ट होगा, पेट में गैस नहीं बनेगी। और अगर आपको पेट में जलन की समस्या थी, नॉर्मली पेट में जलन की समस्या कब होती है? जब या तो आपको हाइपर एसिडिटी है या फिर आपको पेट में अल्सर है यानी कि छाले है, तब हमारे पेट में जैसे कि हम थोड़ी सी भी तेज़ मिर्च मसाले वाली सब्जी खा लेते हैं या हम ऐसी कुछ चीज़ें खा लेते हैं जिसमें कि ज़्यादा मिर्च है, तो हमारे पेट में जैसे ही वो चीज़ें जाती है, वो फूड जाते हैं तो हमें बर्निंग यानी कि जलन होने लगती है। कई पेशेंट को बहुत तेज़ जलन होती है, तो ऐसी कंडीशन में भी अगर आप इसका कंटिन्यू यूज़ करेंगे, हम जानेंगे आगे कि कितने समय के लिए इसका यूज़ करना चाहिए, तो ऐसे कंडीशंस में भी इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट होता है। साथ में जैसे हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती है तो ये हमारे बोन्स को भी एज के अकॉर्डिंग हमारी बोन्स कैल्शियम की कमी के कारण भी वीक हो जाती है, जितना न्यूट्रिशन हमें चाहिए उतना नहीं मिल पाता है प्रॉपर। तो जैसे कि आपको हाथ पैरों में हमेशा दर्द बना रहना या थोड़ा सा भी जैसे आपने वजन उठाया तो आपको ऐसा लगता है कि हाँ हमारी हड्डियों में दर्द हो रहा है, हाथ पैर में उतनी जान नहीं है और काफ़ी बॉडी में पूरा हमेशा ही दर्द बना रहता है, जैसे कभी सिर में दर्द, कभी कमर में दर्द, कभी पैरों में दर्द, कभी हाथों में दर्द। तो ऐसी कंडीशन में हमारी बोन्स भी वीक होने लगती है, जिसके कारण हम प्रॉपर हमारा अच्छे से वर्क नहीं कर पाते। ऐसी कंडीशन में भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही में हम जैसे आ, फिर आ, मेल में भी कई ऐसी डिजीज़ होती है जिसको लेकर के, जैसे कि इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है, वीकनेस काफ़ी ज़्यादा लगती है, तो ऐसी कंडीशन में भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं, ओके। साथ ही में हम इसका यूज़ और ऐसी कौन सी कंडीशन है जिसमें कर सकते हैं, जैसे कि हम इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए भी इसका यूज़ करते हैं। इम्यूनिटी पावर हम कब बढ़ाना चाहते हैं, जैसे कि कई पेशेंट होती है जो हर हफ्ते बीमार हो जाती है, यानी कि जैसे कि उनको वीकनेस लगना, बार बार सर्दी खांसी हो जाना और हमेशा जैसे सिर दर्द बना रहता है, यानी कि एक तरफ से देखा जाए तो कई फीमेल ऐसी होती है जो महीने में तीन चार बार तो नॉर्मल बीमार हो ही जाती है और उनको हॉस्पिटल जाना पड़ता है। तो ऐसी कंडीशन में भी हम इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए, या बार बार फीवर आ जाता है, वायरल फीवर यानी कि टाइफाइड हो जाता है और सर्दी खांसी या जुकाम हो जाता है, तो ये भी एक वीक इम्यूनिटी, जिनका इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर होता है या जिनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर होती है, तो उन लोगों को भी इसको यूज़ करना चाहिए। तो इसको लेने के बाद में पेशेंट उतने बीमार नहीं पड़ते हैं। नॉर्मली हम ले ही इसलिए रहे कि हमें बेनिफिट मिले, ओके। तो इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं, ओके। अब हम सबसे पहले ये जानते हैं कि इसको कौन से ऐसे पेशेंट है जिनको बिल्कुल भूल करके भी नहीं लेना है, ठीक है।
देखिए, जब भी आप इसका यूज़ करने वाले हैं तो एक बार ही अपने नियरेस्ट डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसके बाद में ही आपको लेना है। ये वीडियो ओनली आपके नॉलेज के लिए बनाया गया है, ठीक है। और अगर आप अपना नियरेस्ट डॉक्टर से कंसल्ट नहीं कर पा रहे तो आप हमसे भी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक करके कंसल्ट कर सकते हैं। जो भी प्रॉब्लम है आपको वो हमारे साथ आप शेयर कर सकते हैं। ओके, ऐसे कौन से लोग हैं जिनको इसको बिल्कुल भूल करके नहीं लेना है? देखिए, मैंने कई पेशेंट ऐसे देखे जो आ, सिर्फ वीडियो देख लेंगे, जाकर के खरीद लेंगे और स्टार्ट कर देंगे, और फिर वो बाद में कमेंट्स करेंगे, मैम हमने आपके वीडियो के बताए गए अनुसार हमने इस मेडिसिन को यूज़ किया और अब हमें ये प्रॉब्लम हो रही है। तो आप लोग ऐसी गलतियां ना करें, अपनी मर्जी से कोई भी मेडिसिन आपको यूज़ नहीं करना है। ओके, देखिए, जिन लोगों को जो डायबिटिक पेशेंट है उनको इसको यूज़ नहीं करना है। कई बार डायबिटीज मतलब आपका शुगर लेवल बढ़ सकता है, ठीक है। साथ ही में आ, जिन लोगों को ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, यानी कि जिनको हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, तो उन लोगों को भी बिना डॉक्टर के कंसल्टेशन के इसको यूज़ नहीं करना है। साथ ही में जैसे जो प्रेग्नेंट फीमेल है, जिनको प्रेगनेंसी कंटिन्यू करना है, तो वो इसका यूज़ नहीं करें, क्योंकि ये क्या करती है, बॉडी में जाने के बाद में गर्मी बढ़ाती है, तो उससे क्या है, पीरियड्स आने के चांस बढ़ जाते हैं, यूट्रस में कई बार क्रैम्प भी आने लगते हैं इसको पीने के बाद में। साथ ही में जो फीमेल जैसे प्रेगनेंसी के साथ में हमारे बेबी को फीड करा रही है, तब भी आपको बिना एडवाइस के इसको यूज़ नहीं करना है। तो ये ऐसी कुछ बीमारियां हैं जैसे कि थायराइड वाले पेशेंट को भी बिना डॉक्टर के कंसल्टेशन के कुछ नहीं लेना है, थायराइड, डायबिटिक पेशेंट और हाई ब्लड प्रेशर। साथ ही में जिनको प्रेगनेंसी है उनको इसको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि नॉर्मली हम प्रेगनेंसी में इसका यूज़ नहीं कर सकते हैं। ये बॉडी में गर्मी बढ़ाती है, हीट बढ़ाती है, जिसके कारण हमें पीरियड्स तेज आने लगते हैं। तो आप लोग अगर आपको प्रेगनेंसी कंटिन्यू करना है तो फिर इसका यूज़ नहीं करें। ओके, अब हम इसके बेनिफिट देखें तो हम जितनी भी बीमारियां जैसे हमने बात की, जैसे पीरियड्स इनरेगुलर, इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए, साथ ही में जैसे हड्डियां कमज़ोर है उसके लिए, और हाथ पैरों में दर्द, पेट के छाले, पेट में जितनी भी बीमारियां होती है पेट से रिलेटेड, तो ये सब बीमारियों को ठीक करती है। अब सबसे मेन बात आती है कि हम इसका कितना डोज लें, मात्रा कितनी लें। तो ये थोड़ा सा एज के अकॉर्डिंग भी डिपेंड करता है कि आपकी एज क्या है, उसके अकॉर्डिंग हम डिसाइड करते हैं कि आपको डोज कितना देना है। नॉर्मली चाहे आप एक एडल्ट है या फिर चाइल्ड है, चाइल्ड में हम टेन ईयर से ऊपर ही इसको प्रिस्क्राइब करते हैं, इससे नीचे पेशेंट को नहीं देते हैं। फिर भी जैसे आप नॉर्मली पेशेंट है, जो एडल्ट है, उनको हम फाइव एम एल नॉर्मली दे सकते हैं, पाँच एम एल सुबह, पाँच एम एल शाम को खाने के बाद में देते हैं। और अगर आपकी कंडीशन उस लायक है तो हम टेन एम एल भी देते हैं पेशेंट को, कहीं को सेवन एम एल भी देते हैं, यानी कि वन, वन टी स्पून भी देते हैं, टू स्पून भी देते हैं। ये पेशेंट के डिजीज़ पर डिपेंड करता है। ओके, इसको आप कंटिन्यू थ्री मंथ तक ले सकते हैं। अब ये एक आयुर्वेदिक है तो ऐसा तो नहीं है कि आपने एक बोतल मतलब आधी बोतल ख़त्म की और आपको आराम मिल जाएगा। आयुर्वेदिक चीज़ों में तो काफ़ी समय लगता है, बाकी रिजल्ट अच्छा मिलता है। तो आप कम से कम तीन महीने तक इसको कंटिन्यू ले सकते हैं। और आप जिस चीज़ के लिए ले रहे हैं, अगर एक बोतल में ही आपको आराम मिल गया तो फिर आगे लेने की ज़रूरत नहीं है। जब आपको फिर से समस्या होती है तो आप फिर से ले सकते हैं, पर जब भी ले तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही ले। नॉर्मली इसकी अगर हम प्राइस की बात करें तो वन फिफ्टी के अराउंड ये मिल जाती है, टू हंड्रेड एम एल की बोतल। ये वीडियो देखते समय आपके मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट्स करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।